और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो। मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है। लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने अपनी पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माडियूल निश्चित तौर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ प्रैंडिंग करेगा सभी तर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इस्टो के अब तक के सभी लूनन मिसंस की संक्षिप्त विवराप प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इस्टो का पहला मून मिसं चंद्रयानवन अक्टूबर दोहजराट में पी एसलबी राकेट के द्वारा सफलता पुरवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयानवन चंद्रमा के सता पर पानी की खोश करके पहले ही इतिहास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विस्टो के तमाम अंतरिक्ष वैग्यानिक और स्पेस एजन्सियां चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मून मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LBM-3 द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगबग 4 साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलोमेटर के सर्कुलर आरबिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्त LBM-3 द्वारा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिशन मैनेजमेंट के वजह से चंद्रयान-2 काफी लंबे समय तक कार्यरत रहेगा अब तक चंद्रयान-2 चंद्रमा की लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्यपोर्ट पेलोड ओयचार सी यानि कि आर्बिटर हाई रिजूलिशन कैमरा बिश्रो का सबसे बहत्रीन कैमरा है जो कि चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं आरुसी जी से निवेदन करूँगा कि वो आप लोगों को इस्रो के बर्दमान मिशन चंद्रयान-3 के वारे में बता है अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इस्रो के अब तक के लूनार मिशन्स का विवरन अब चलते हैं टूर्द्स चंद्रयान-3 अब चलते हैं नमस्कार इस्रो के इस महा अभियान से जुड़ने के लिए आप साधर आमंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिश्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश-विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हारदिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं 23 अगस 2023 आज की साम इस्रो के वैग्यानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैग्यानिकों के साथ लैंडर मार्डिूल को चंद्रवा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ इस्रो के गौरोपूर इतिहास में एक और अध्याय जुड़ने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे आप ए सारे विज्वल्स अपने स्क्रीन पर इस्रो के मिसन आउपरेशन कॉंपलेक्स यानि मॉक से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग और कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है ये विज्वल्स आपको पावर डिसेंट के काउंट डाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सॉफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग बाइस मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आफिसियल वेबसाइट फेस्बुक, ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं Honorable Dignitaries, Delegates, Scientists, Media Personnel and Dear Viewers A very good evening to all of you We at ISRO welcome you to the live coverage of India's prestigious Chandrayanthari Missions landing event on the lunar surface These are the visuals from Mission Operation Complex at ISRO's telemetry tracking and command network ISTRAC situated in Nama Bengaluru, Karnataka I, Arushi Seth, and my colleague Dr. Padamdeo Mishra are your hosts for the evening and shall accompany you on the journey of the landing event from Power Descent Start to Touchdown Today we shall be witnessing the final phase of the critical and most technologically challenging mission operations of Chandrayanthari wherein the lander module will be making a safe and soft landing on the surface of the moon These display screens show the countdown to the Power Descent Start as well as the path that will be followed by the lander module We are 18 minutes away from the commencement of Power Descent India is at the brink of creating history as we all await with bated breath to witness the landing on moon's south polar region and every battle at the meeting Thanks for listening If the chance of distributing the throughput and keeping the preparation of the stream and the practice of the very situation are in place and the group has in place पहला मून मिशन श्रयान वन अक्टूबर दो हज़र आठ में पीए सेल वी अधन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोग मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के वीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम थके ना हम हारे हमने पुरी तरह से आस्वस्त किया है कि lander module निश्चित तोर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा, सभी दर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इसरों के अब तक के सभी lunar missions को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे, जी हाँ, इसरों का पहला moon mission चंद्रय करके पहले ही तियास रच चुका है, यही कारण है कि आज कल विश्चु के तमाम अंतरिक्ष बैग्यानिक और Space Agency चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है, अगर हम बात करें चंद्रयान 2 की जो इसरों का दूसरा mission है, जुलाई 2019 में इसरों के सबसे ताकत्वर राकेट LVM-3 द्वारा सफलता प्रोवक प्रक्षेपित किया गया था, और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है, मिसन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी, परन्तु LVM-3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिसन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा, अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका ह इसका एक बहुत ही महत्वर्ड पेलोड, OHRC यानि की आर्विटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वहतरीन कैमरा है, जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है, अब मैं ROCG से निवेदन करूंगा कि वह आप लोगों को इसरो के बरतमान मिसन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं. The mission is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions. In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface. कर्यान जिए इन्यास्टास्ट्री जिए एविए्ट रोकेट लVM 3, 14th जुवली चंडरयन 3। वाई सीट ऌ्रिचेस्ट और्प्रीज चंडरयन 3। अप्रिया पूम्डरीड सिप्ट टीक पर प्रिंद्टीह प्रिंटर। आर्ड के घ्टेपर्टीट एंजिए प्रिंटिष स in an orbit of 250 x 1,27,000 km. At the early hours of 1 August, the Translunar Injection was carried out, after which, the composite module began the final leg of its long journey of nearly 3,84,000 km for its rendezvous with the Moon. The TLI was a key step in the mission, enabling the Spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the moon. An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the translunar injection. जी हाँ, translunar injection किसी भी interplanetary mission के लिए बहुत ही आवस्यक परन्पकटिन आपरेशन होता है. इस सफल मैंनुवर के बाद, चंद्रयान 3 प्रतिवी से दूर निकल कर चंद्रमा के प्रभाव छित्र में एक hyperbolic trajectory के द्वारा पहुचाया गया. पुना 5 अगस्ट 2023 को lunar orbit insertion के द्वारा चंद्रयान 3 को 160 km के periloon और 18,000 km के अपो लून के साथ चंद्रमा के elliptical orbit में स्थापित कर दिया गया. TLI के तरह LOI भी एक बहुत जटिल operation होता है. इसमें हमें यह ध्यान देना अवस्यक होता है कि उपग्रह के बेगमान को एक निश्चित बिंदू से घटाया जा सके. अन्यथा उपग्रह चंद्रमा के प्रभाव छित्र से बाहर निकल जाएगा. LOI के सफलता पुर्वक परिचालन के बाद चंद्रयान 3 की कक्षा को चार बार और परिवर्थित किया गया. इस दौरान चंद्रमा के अधिक्तम उचाई को घटा कर 160 किलो मीटर कर दिया गया. इस पूरी प्रक्रिया में propulsion module का लगभग 755 किलो ग्राम इधन का उप्योग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग 850 मीटर प्रतिसेकंड कम कर दिया गया. लैंडर माडूल को लगभग 150 किलो मीटर के सरकुरल आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस्ट 2030 को propulsion module से अलग कर दिया गया. पुनह लैंडर माडूल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा 150 किलो मीटर के सरकुलर आर्बिट से घटा कर 25 गुडे 130 किलो मीटर के elliptical आर्बिट में स्थापित कर दिया गया. इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो threatable thrusters power descent के समय किसी भी चुनवती का सामना कर सकें. लैंडर माडूल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सब सिस्टम को power descent से पहले कार्यात्म कुरूफ से verify और validate किया जा सके. इस दोरान चंद्रयान दो और लैंडर माडूल की आपस में बाचीत भी हो चुकी है और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें तो लैंडर माडूल अब तक 21 बार प्रतिभी के और लगभग 120 बार चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभग 55 लाग किलोमेटर की यात्रा भी पूरी कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह भी सुनिश्चत किया गया कि सारे आर्विट मैनुवर्स इस परकार किये जाएं कि लाइंडिंग साइट पावर डिसंट के सुरुवाज से ही लाइंडर के आर्विटल प्लेन में बना रहा है That is true indeed We have arrived at the crucial juncture wherein the orbit plane contains the desired landing site at the start of पावर डिसंट We are also happy to announce that live images from the Chandrayaan-3 lander imager camera is being received continuously The demonstration of soft landing on the moon's surface is no ordinary feat due to the innumerable challenges and complexities involved The lander velocity has to be killed from nearly 6048 km per hour without any aid from the thin and tenuous moon's atmosphere The lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the moon's surface make it further complicated to achieve this The new and improved Chandrayaan-3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter With several software improvements provision for full level redundancies a plethora of special tests namely the integrated hot test integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the onboard sensors propulsion system and associated guidance control and navigation algorithms The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance The largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan-1 and Chandrayaan-2 The Chandrayaan-3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan-3 mission Chandrayaan-3 mission Chandrayaan-3 mission plan लगभग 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 Chandrayaan-2 के तरह ही बनाया गया है यहां यह वी सुनिश्चित किया गया है कि Chandrayaan-3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदिया Chandrayaan-2 के तरह ही हो और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत प्रतिसत सफल रहा हलाकि lander module के sensors और propulsion system को इस तरह से मजबूत किया गया है कि lander power descent के समय किसी भी आपदा से बाहर आकरके mission के मुख्य विद्देश्य को पूरा कर सके परिक्षड भी किया जा चुका है LDV जो कि पूर्टह स्वदेशी तकनीकी से बनाया गया एक नया sensor है इसका मुख्यकार lander के velocity को तीनों अक्षों में compute करना है power descent के दौरान lander के सटीक position और velocity का ग्यान होना बहुत ही आवस्यक है laser inertial referencing and accelerometer package इस कारे को power addition के दौरान बखूवी निभाएगा trajectory generation जो कि चंद्रयान 3 mission के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर orbit maneuver के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि lander की mission objective को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि orbit determination जो कि उपग्रह के position और velocity को बहुत ही accurately बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल competition और estimation होता है यहां यह भी जानना महत्वपुर्ण है कि चंद्रयान 2 का OHRC payload अब तक काफी उचे अस्तर का डैम प्रदान किया है जिसके फल सुरूप landing site के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे दो दस्मलों 4 km कर दिया गया है जो कि power descent के दवरान soft landing कराने में काफी सहायक सिद्ध होगा Apart from the sensors Chandrayaan 3 is equipped with a suite of sophisticated payload instruments While Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 orbiter have provided abundant remote sensing data of moon equally important are the on-site localized measurements that provide ground truths Lander and rover have payloads which are completely new and will perform in-situ analysis of lunar surface The two spectroscopes on rover APXS and LIBS will actively measure the surface elemental abundances at the landing location and surrounding area The Lander carries a seismometer Ilsa that can sense impact events and lunar quakes The thermal probe will measure the temperature profile and thermal conductivity of moon's regolith The Rambha payload will carry out lunar ionosphere studies while the laser retroreflector array shall be a passive location indicator for future spacecraft equipped with laser altimeter The propulsion module has not been left behind and an An experimental shape payload has been added to it as a value addition It will help in understanding the nature and characteristics of water rich planets and will also aid in the future study of potentially habitable exoplanets We are minutes away from the start of power descent The entire power descent shall be carried out by the onboard autonomous landing sequencer or ALS which is a series of instructions preloaded to the Lander module These instructions include the commands to be executed data to be collected and analyzed and decisions to be made and executed autonomously throughout the power descent Yes, we are very close to the power descent We are very close to the power descent We are going to tell you that power descent is about four steps We have been pulled out The first step is Rough breaking phase which will be the lander which will be from the distance of the chandraman from the distance of 30 km and 7.4 km We have continuous flow of Lander telemetry data from ISRO's Deep Space Network IDSN 32 located in Belalu, Bangaluru The data is being acquired real-time by station and is flown to the mission operation complex through our communication links In addition to it we also have support from ESA and JPL DSN stations There will be no ground intervention once the ALS takes charge The preparation for today's event had started 48 hours before wherein various preselections and uplinking of parameters for the autonomous landing sequence were carried out The whole descent is divided into four phases the rough breaking phase the attitude hold phase fine breaking phase and the local navigation phase or the terminal descent phase ठीर सब्षन hon जी हाँ attitude hold phase की power descent का दूसरा चरण है एक बहुत ही महत्तो पुड़़फेज है इस 6 sec görd के small duration के दरान lander के 2 महत्तो पूऱफेज sensor Kaara और Lhasa lander की उचाई की गढणना करेंगे इस phase के पूरा होते ही लेंडर चंद्रमा के सतह से कुल 6.8 km की उचाईब पर होगा. During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 m per second to 358 m per second. The altitude will be brought down from 30 km to 7.4 km at the end of rough braking. Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data. जी हाँ, हमें देख सकते हैं कि mission operation complex roof में बैठे सभी वैज्यानिक ये जो ही data देख रहे हैं, वो deep space network ideation 32 के द्वारा provide किया जा रहा है. और अगर हम आप बात करें, power descent के तीसरे चरण का जो की fine braking phase होगा, जिसमें landing side से just 800 m की उचाईब पर vertically होगा, इस चरण को पूरा होने में लगभग 3 मिनट लगेंगे और इस चरण के पूरा होते ही, lander की velocity लगभग लगभग सुनने हो जाएगे. अगर हम आप बात करें, power descent के चौथे और अंतीम चरण का, जो की local navigation phase, या terminal descent fence भी कहा जाता है, इस दौरान, lander के दो engine बंद कर दिये जाएंगे, और lander के sensor द्वारा इसके height और velocity की गड़ना, inertial navigation को भेज दिया जाएगा. इस दौरान, lander 150 m की उचाई को प्राप्त करने के बाद, pull 131 सकेंड लगाएगा, इस पड़ाओ पे आने के बाद, पुनहा, lander 22 सकेंड के लिए hovering करेगा. आप इस समय अपने स्क्रीन पे mission operation complex में बैठे, सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं, जो की बहुत ही उच सुक्ता के साथ, telemetry data को देख रहे हैं. अभी हम लोग power descent सुरू होने से, जस्ट कुछी पल दूर हैं. पावर डिसेंट सुरू होने में लगभग लगभग 30 सेकेंड ही बचा है, और हमको इस सारे data mission operation complex room में, IDSN 32 के द्वारा, जो की लागातार lander के connection में बना हुआ है, प्रदान कर रहा है. जी हाँ, अब हम अब देख सकते हैं, रह ब्रेकिंग फेस की सुर्वाट हो चुकी है. झाटन कर चाही है, और अिर इस रूंद बुलो में रहाँ सर्वी सु दू थज हमने 10 सकते हैं, रहाँ स्कत T 90 seconds or 11.5 minutes. Currently, the laser inertial reference and accelerometer package, Liraap, is aiding in the navigation. जी हां, अभी आप अपनी screen पे देख सकते हैं, कि लाइंडर अभ तक कुल 191 km horizontal दिसा में चल चुका है, और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है. The lander module has traveled a distance of approximately 228 kilometers. The complete downrange that will be traveled during this phase shall be nearly 713.5 kilometers. जी हां, कुल 745 km के इस रफ ब्रेकिंग फेज में, आप देख सकते हैं, कि हम लोग लगभग लगभग अपनी यात्रा 20% कम्प्लीट कर चुके हैं. Power Descent की यह सुरुआत हम कह सकते की बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें Lander अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है. The altitude of the lander module will reduce from 7.4 km to 6.8 km, during the next phase which is going to be the attitude hold phase. We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 km. RCC अभी हम इस Ground Trace को देखते हुए कह सकते हैं, कि रफ ब्रेकिंग फेस की सुरुआत बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है. आप यह देख सकती हैं, कि जो भी प्रोजेक्टेट Ground Trace है, उसी पे अपना Lander module आगे चलते हुए बढ़ रहा है. अभी तक यह देखा जा सकता है, कि Lander module लगभग लगभग 370 km, 36 दिसा में चल चुका है. The mission operations team is analysing the data. We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the Lander module is being analysed. The performance so far seems to be nominal. जी आरुसी, चुकि Ls एक्टिवेट किया जा चुका है, इसलिए Ground से कोई कमांडिंग नहीं की जा रही है. इस दोरान आपके स्क्रीन पे सारे डेटा इसरो के Deep Space Network से रियल टाइम में आ रहा है. इस mission में 2nd और 3rd order guidance polynomial का प्रियोग हुआ है, जो की inertial thrust और angle के हमेशा सुनिश्चित करेगा. During the entire descent there is no ground intervention as the ALS has taken charge. The preparation for today's event had started nearly 48 hours before wherein various pre-selections and uplinking of parameters were done. We can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down. It is continuously coming down. And the ALS had already been initiated, one hour before the scheduled time of the power descent start. Following this, the throttle-able engine electronics module, the Tech-M, was switched on and lander was oriented to the favorable attitude. जी हाँ, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि lander module, जिसकी सुरुआत में velocity 1680 meter per second थी, लगभग लगभग 1150 meter per second हो चुकी है. जो कि एक बहुत ही majestic सुरुआत कही जा सकती है इस rough breaking phase के लिए. यहाँ पे मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि lander module का altitude धीरे धीरे अब कम होता हुआ दिख रहा है और जो कि expected भी है. अभी हम बात करें current altitude के तो जो कि 28.6 km के आसपास है. आप screen पर ये भी देख सकते हैं. चंद्रयांत्री lander imager display. The lander imager is continuously giving, is continuously taking photographs of the moon's surface and that is also being streamed here. Currently, the horizontal velocity has been brought down and the distance traveled is 574 km. The current altitude is 27 km as can be seen on the screen. जी हाँ, करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ ब्रेकिंग फेज में lander बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए अपने उचाई को घटा रहा है. अगर अब बात करें तो lander की उचाई चंद्रमा के सतह से लगभख 27 km से नीचे हो चुकी है. करीब करीब 26.7 km के आसपास है. The next phase after the rough breaking phase is the attitude hold phase, which will be for a duration of nearly 10 seconds. The lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon's surface. At the end of this attitude hold phase, height measurement update to navigation system will be given from the laser and car band altimeters. Currently, we are in the middle of the rough breaking phase. जी हाँ, अगर हम ध्यान से देखें, तो लगभख 8 मिनिट की यात्रा के बाद, lander अपनी horizontal velocity को लगातार कम करते हुए, अपने उचाई, अभिक्यी उचाई की समय 24 km की उचाई प्राप्त कर चुका है. अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि landing पूरी तरह से nominal है. यहाँ पर हम देख सकते हैं कि horizontal velocity लगातार कम होती हुए दिख रही है. पूरी तरह सकते हैं. जी हां अभी कि आप देख सकते हैं कि lander की horizontal velocity लगभग लगबस 720 meter per second हो गई है लगभग लगभग हम यह कह सकते हैं कि 900 meter per second velocity को कम किया जा चुका है कर दो पूजह कि आप की लगभग हम जाएंगे तौर्डवग लगभग हम जाएंगे टौर्डबस नापने हो इस पसके बाद हम जाएंगे टौर्ड़्ग अबितु जिखे लिटागे वडिया, यह हैं आपर वोर्यों सेस्ट व्यू वेमिल अपल्टूम्हा जगज कर दूदेश विज से भीज से प्यू तूमधारे विजिएरो इतार चिज दूम्हा, पूम्हारे लिज प्यू टूमधारे भीज कर दोल्तिम्हारे, ऱ्यूम्हारे We can also see the image that the lander imager camera has been providing. जी हाँ, इस रफ ब्रेकिंग फेस के दाउरान, 800-Newton के चारो थ्रॉटवल इंजन अपने कार्य को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं. और लेंडर के हरिजंटर विलास्टी को लागातार कम कर रहे हैं. अब तक लाइंडर लगभग लगभग अपने पचहतर से 80% की आतरा को पूरा कर चुका है. After the rough braking and the attitude hold phase, we shall be having the fine braking phase, which will continue for nearly 3 minutes. The whole phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground. जी हाँ आरुसी, अभी आप अपने स्क्रीन पे देख सकती हैं कि जो करेंट आल्टीटूड है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग 10 किलोमेटर के आसपास है. जी हाँ, हम अपने जी हाँ, हमारे प्रधान मंत्री जी, स्री नरिंद्र मुझी जी, हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफ्रीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गए हैं. कर दो दो हमी जी हाँ, हमारे प्रधान मुझी है. श्री नरेंद्र मोदीजी who has joined us from South Africa's Johannesburg to encourage us जी हां आप ये देख सकते हैं attitude hold face भी बहुत ही आसानी से lander face ने पार कर लिया है और a fine breaking की शुरुवात हो चुकी है अभी हम ये देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 5.6 km है जो के इस फेस के उपरांथ लगभग लगभग 800 meter हो जाएगे we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for 3 minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 800 meters at the end of this phase जी हाँ जैसा की आरुसी जी ने बताया कि लगभग 3 minute के उपरां lander की हाइट लगभग 800 meter vertically होगी और यहाँ पे lander की horizontal velocity vertical velocity even downrange भी लगभग लगभग सुने होगा we can see the visual of the lander module and we can see that the downrange traveled is nearly 831 kilometers जी हाँ आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं की lander की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम हो चुकी है we are very close to the moon's surface nearly 2.6 kilometers as we can see we are nearing the final phase of the power descent which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase जी हाँ अब हम fine breaking waste के एकदम करीब आ चुके हाँ आप तालियों के गड़गड़हट से सुन सकते हैं की हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सखलता पूरवक हासिल कर लिया है और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं जिसकी सुरुआत भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी है थाव कर वा एक बहुत है लुट अप्लॉष प्रवाद लिया है इसनले के टलो प्रवार्म से बहुत हैं लिया लुक्त लुकेया है आए मिर और बहुत हैं लुकी ऑ्रव कर निया हैं जी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लैंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट उपर हैं और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है इस इस स्थेज के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे ऒजब करेगा लगभ दिख लाओ आन लुवेवस्टर लेख स्थेज का इस सब्रतुद स्थेज कि लेख साइट लौट लो, एम डुटर। यह थे डवीड करेगा. जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग 20 विटर की उचायबस पहां चंद्रम के सतफ से We are approaching the vertical descent phase 2 which will have the lander module hovering at nearly 150m above the lunar surface जी हाँ आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि सेकेंड हायोरिक फेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे वैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर थिरसे ध्यान से देखें तो आल्टीट्व पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगवग लगवग एक सो पैतिस मेटर की उचाईपे हैं अभी आप यह देख सकते हैं कि लाइंडर की उचाई लगवक्स पैसेट मीटर के आसपास बची हुई है तो चया लेग बचाई लेंगन मोंच यह दाम अ क्वावक्स द्रण वह देख लैंडर की विग्वॉ को किया जा रहा है और हम बॉभक्स बीडर से भी कमा चुके हैं आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि हम पाव लाइंडर माडूल पूरी तरह से सेफली और साफली चंद्रमा के सतह पे लाइंड हो चुका है, ये हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है, हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के, लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के. पहुत ही ओंदा, बहुत ही ओंदा, बहुत ही अदा, बहुत ही ओंदा, अधर इस्रोग कमुनिटी तरह से खम प्रूशन. आधर आधर इस्रोग के लिए अधर इस्रोग के लिए आधर इस्रोग के लिए प्रूशन. मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आखों के सामने ऐसा, इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्य हो जाता है, ऐसी एतिहासी घटनाएं, राष्ट्र जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है, ये पल आव विश्मनिय है, ये च्छा अभुपुर्व है, ये च्छा विक्सीद भारत के संखनात का है, ये च्छा नए भारत के जैगोश का है, ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है, ये च्छा जीत के चंद्रपत पर चलने का है, ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है, ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है, ये च्छा भारत के उदयमान, भाग्य के अहवान का है, अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भर्षा हुई है, हमने धर्ती पर संकल पलिया और चांद पर उसे साकार किया, और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा, इंजिया इज नाव अन दे मून, आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उडान के साख्षी बड़े हैं, साथियों मैं इस समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफरीका में हूँ, लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महा भियान पर भी लगा हुआ था, नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्ण में डूब गया है, हर गर में उत्सव शुड़ू हो गया है, रदय से मैं भी अपने देश वाच्चियों के साथ, अपने परिवार जनों के साथ, इस उमंग अर उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ, मैं टीम चंद्रियान को, इसरो को, और देश के सभी वैज्ञानिकों को, जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्ण किया है, उत्सा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अद्भुत पल के लिए, मैं एक सो चानीस करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ, मेरे परिवार जनों, हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी द्रू पर पहुंचा है, जहां आज तक, दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका, अब आज के बाद से, चांद से जुड़े, मित्थक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे, और नई पिड़ी के लिए, कहावतें भी बदल जाएगी, भारत में तो हम, हम सभी लोग, धर्टी को मा कहते हैं, और चांद को मामा बुराते हैं, कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, अब एक दिन वो भी आएगा, जब बच्चे कहां करेंगे चट्डा मामा बस एक तूर के है Friends, on this joyous occasion I would like to address all the people of the world the people of every country and region India's successful moon mission is not just India's alone this is a year in which the world is witnessing India's G20 presidency our approach of one earth one family one future is resonating across the globe this human centric approach that we present and that we represent has been welcome universally our moon mission our moon mission is also based on the same human centric approach therefore this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future I am confident that all countries in the world including those from the global south are capable of achieving such feats we can all aspire for the moon and beyond we can all you can all in the future we can all भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी। हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे। और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे। हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांशी लक्षत्ताय किये। जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इसरो आदित्य एलवन मिशन लाउंच करने जा रहा है। इसके बाद शुक्र भी इसरो के लक्षों में से एक है। गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है। भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई नौर्द लिमेट। साथियों साइन्स और टेकनलोजी देश के उजबल भविश्य का आधार है। इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा। ये दिन हम सभी को एक उजबल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा। ये दिन इस बात का प्रतीग है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है। एक बार फिर देश के सभी वज्ञानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरो शुब कामनाएं। बहुत बहुत दनवात। कर दो कर दो कर दोन दून का दो बहुत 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 बढ़ाई और भाप्स अध्यान हो प्रभ्याद्धी बिक भी ठार्ट नहींडिको पिंदी बढ़रे को चाहिं इसरोसे अट नथ्य है पिर्शिक हे डावतू अध्यार्ट्स लो कजूर इसेन आदने को नै करो इसे जढ गूनित मिढ स्थेल बिलंगे справ कैस्वार्ट EPA है अब कर दोता है लगा ने जो जा सबस्केंट दो नहीं है अब कर दोक्ता आजNS कपिस्टू है इचुटंटIDE करbourne, стан होज़ कहते है कित सुरफ दूमसे प्रट हमीफ ओने ऐसे अथिए को यह पर अविew मैं इनूमसे कोल अचीछ देग अचिछ दिस म entered 콜, हैंतनूत इन Sap अप्रिशन दस्टैनल गूमसे प्लेम बती इलागी, आप्र कर लिए अपली ही इंडिये इंड लिए। ऑंडिये एंडिये ऑना लिए्या मेंग झान विए लगज लिए। ठीमिंगानी ते चेम उफिस्थांटर्ष अविए। निए झाति अप्रोट हे जए इनन जए स्सक्ट नेख आक थैंडिये इंड निए इन कि टो लिए इन चिंसरसेंट जगए आंजू मेंटीं को अम्ड Chili senior camera झाल क्योंचे लाप संध्सर्णी में केुंट सीओ कीजिविस अे इस्वेशने क्कूणे ऑ्रूटैशसें जिस्वेशनी टीरे ग्या प्योर्ज़ ता कर्ट हू週 कि ऑ्ल Two Big इ сам मुण लगलिएट्र प्रव मसप् सिकान्स कामेफे लिए एससेी क्या development कि सब्थिंग ए के भीर्फ परे गूर्वाद प्रवां अर्सपुर्ट जिए टेच्प्राइन। गल्सके लिए दाके डिएक ली एक इंपक्नम ऑज्ट एक रख ल कधर ऑ्रश and I would like to thank my senior management, chairman ISRO, director URSE, my senior colleagues and my team members for carrying out and supporting all the things in a carrying out in a proper way. Thank you very much. Associate Project Director Kalpana. Good evening to all. This will remain the most memorable and the happiest moment for all of us, for our team Chandrayaan 3. We have achieved our goal flawlessly from the day we started rebuilding our spacecraft after Chandrayaan 3 experience. It has been breathe in breathe out Chandrayaan 3 for our team and starting from the reconfiguration to all the special tests and the simulations we have conducted meticulously and this has been possible only because of our immense effort from our Chandrayaan 3 team and of course Vidhi. With the guidance, with the guidance from our chairman ISRO, our directors and all our experts, with all this it has been possible. Thank you one and all. Thank you for all the minutest help which has been provided from all the areas of our departments. Thank you. Chandrayaan 3 is a result of the work done by thousands of scientists, engineers, our staff and industries and support team across ISRO and other places, other institutions. And Shankaran has been the lead of the center which integrated all of these efforts in the last so many years. So I request him to speak on behalf of all of you. Thank you very much for the affection that has been displayed today now. So today we have achieved what we set out to achieve in 2019. It was delayed by about four years but we have done it. When Chandrayaan 3 was launched, after the separation of the spacecraft from launch vehicle I said I will speak the rest of the things after the soft landing. So here I will take a couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team. When I say project team it is not just only the project director and associate project director. Of course they are the face of the project. They have been living, sleeping, eating, breathing Chandrayaan for the last four years. They have been supported by such a large number of people particularly in the navigation, guidance and control area, propulsion system. This area, the amount of effort that has been put by people, the number of simulations that have been done, the number of reviews they have gone through, the amount of criticism they have faced and overcome that. As a person who has been watching this for the last four years along with them, my heart feels, my heart goes out for them. The amount of effort is tremendous. That is what ISRO is all about. That is what our organization has taught us to do. Now today this success has put us even more higher responsibility as the Honorable Prime Minister was telling because we have set the bar now so high. Nothing less than, nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future. So as the Honorable Prime Minister mentioned, we will be now looking at putting the man in space, putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars. Work on all these activities are going on for a few years. And this success today will inspire us and will inspire us and will inspire us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again and again. Thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission, encouraged us, intentionally or unintentionally, helped us. In all, for every one of you, a big thank you because even a casual remark, an unintended point, can help a person who is striving to reach a goal, the person who is making that remark may not have meant it that way, but sometimes it can ignite a, that's why I said that even unintended help is very, very, very welcome and we are very, very thankful for that. Thank you, thank you, team Isro, for supporting all of us. The amount of affection we received when this mission came into this final stage, the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful. The amount, in fact, I was not that much confident because we have seen a couple of times issues because I, I know very well as a, as a person who has been doing in this, in this domain for 36 years, I know there are thousands of things. Any of that could, can any time go wrong and derail, but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so, so, so happy to see this effort and they want us to succeed. It is not that we are, they know that we are going to succeed, the people want us to succeed. So, thank you very much for everyone, for your love and affection. We will continue to do our best and make our flag fly, Isro's as well as India's flag fly high. Thank you very much. Honorable, honorable, honorable prime minister called me and conveyed his greetings to each one of you, you and your family for the wonderful work you did in Isro. So, thank, thanks to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing. I think that's a great word of, you know, comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation. I want to tell you, and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days, who wanted this success to happen in Isro. I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years. I want to specifically thank some senior people who have been standing with us, especially the name of Kiran Kumar, sir, and Mr. Kamalakar, Shri Kotesha Rao. They have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes. And, of course, this is not the work of us alone. This is the work of a generation of Isro leadership and Isro scientists, and this is a journey we started in Chandrayaan 1, continued in Chandrayaan 2, and Chandrayaan 2 craft is still working and doing a lot of communication work with us, and all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3. 3. And this is an incremental progress and definitely a great huge one it is, and thank you so much for all the support and work that you have done. Thank you. Thank you so much. Thank you for joining me, please. Yeah. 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 कर दो जुच्छाओं तरहा हुआ। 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 जुच्छाओं तरहा हुआ।